हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं अपना चैनल रिव्यू Revealed. जैसा कि आप थंबनेल को देखे हैं, उसमें हमने बताया है कि यदि आपके पास Realme का कोई भी हैंडसेट है, खास करके यदि आपके पास Realme का कोई सस्ता हैंडसेट है, जैसे कि Realme 1, 2, 3, Realme C1, C2, C3, Realme 4, 5, 4 तो सॉरी आया भी नहीं, Realme 5, 6, 7, इन सारे लाइनअप में से यदि आपके पास Realme का कोई हैंडसेट है और वो लॉक हो चुका है, तो आज के इस वीडियो में बताए गए ट्रिक के माध्यम से आप उससे कुछ ही मिनटों में अनलॉक कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, कुछ ही मिनटों के अंदर। <clears throat> अब होता क्या है कि आपके Realme में जब लॉक लग जाता है तो उसके पीछे सबसे बड़ा कारण होता है कि Realme के जो सिक्योरिटी फीचर हैं वो बहुत ही ज़्यादा हाई एंड के हैं। यहाँ तक कि Realme वाले आने वाले कुछ दिनों में आपके सैमसंग को भी पीछे कर देगा और वो नंबर दो पे पहुँच सकता है, आईफोन को टक्कर दे सकता है। इसीलिए इसी, इसी कारण से Realme आपके दूसरे कंपनी से आगे जाने वाली है। उसने हाल फिलहाल में ही MI को भी पीछे छोड़ दिया है भारत में मार्केट के बेस पे। तो चलिए आज हम बात करेंगे कि Realme के हैंडसेट को आप कैसे अनलॉक करेंगे यदि वो लॉक हो चुका है। तो मैं हूं अभिषेक सिन्हा और आप देख रहे हैं रिव्यू Revealed. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, वरना डिसलाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि हमें भी पता चले कि हमारी वीडियोज आपके लिए हेल्पफुल है या कि नहीं है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे सामने एक Realme का हैंडसेट रखा हुआ है, जो कि है Realme का 5 प्रो हैंडसेट। अच्छी हैंडसेट है और इसने अच्छा मार्केट भी बनाया है। तो जै, तो जैसे कि मैं बात कर रहा था कि Realme के जो सिक्योरिटी फीचर होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा हाई एंड के होते हैं। इसी, इसी कारण से मैं Realme के हैंडसेट को प्रेफर करता हूँ। यदि कोई लेना चाहे तो अच्छी हैंडसेट है, ले सकते हैं। बस एक मिस्टेक जो आपको नहीं करना है वो है कि आपको अपने हैंडसेट में सिक्योरिटी फीचर से छेड़छाड़ नहीं करना है, नहीं तो आपका हैंडसेट लॉक हो जाएगा। जैसे कि ये हैंडसेट लॉक हो चुका है, तो आप यदि अपने हैंडसेट के सिक्योरिटी फीचर से ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करेंगे तो आपका हैंडसेट लॉक नहीं होगा। तो चलिए अब बात करते हैं, जब लॉक हो ही चुका है तो उसे कैसे अनलॉक करेंगे। आप यहाँ लाइव देख सकते हैं कि ये हैंडसेट लॉक हो चुका है और इसमें पिन पैटर्न पासवर्ड मांगा जा रहा है, जो कि आदमी को याद ही नहीं है। तो वो क्या करे कि इसका लॉक टूट जाए। तो पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या नहीं करना है। आपको करना ये नहीं है कि यहाँ पे कोई भी रैंडमली पासवर्ड आपको बार-बार ट्राई नहीं करना है, नहीं तो आपका हैंडसेट हमेशा के लिए लॉक हो सकता है। और उसके बाद आप अपने हैंडसेट को सीधे सर्विस सेंटर लेके जाएंगे, जहां आपके वो आराम से तीन सौ रुपये से लेकर के तीन हज़ार रुपये तक चार्ज कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है सिटी टू सिटी।
और यहाँ पे एक दिक्कत आती है कि सर्विस सेंटर वाले आपके हैंडसेट को अनलॉक तो करते हैं, लेकिन आपके हैंडसेट को वो फॉर्मेट भी मार देते हैं, जिससे आपका हैंडसेट अनलॉक होने के साथ साथ आपको डाटा लॉस भी सहना पड़ता है। तो आप ये गलती मत कीजिएगा, अपने हैंडसेट में बार बार नया नया पासवर्ड लगा के चेक मत कीजिएगा, नहीं तो आपका हैंडसेट इसी तरह से जैसे आप यहाँ देख सकते हैं अट्ठाईस सेकंड उनतीस सेकंड के लिए लॉक हो गया है। और ये धीरे धीरे यदि मैं बार बार ट्राई करूँ ना गलत पासवर्ड, तो ये हमेशा आपका कुछ मिनटों के लिए, फिर कुछ घंटों के लिए, बाद में कुछ महीनों के लिए ये लॉक हो सकता है। उसके बाद आपका हैंडसेट कभी भी मेरे बताए गए ट्रिक से ओपन नहीं होगा, आपको जाना होगा सर्विस सेंटर ही, वही एक वन एंड ओनली ऑप्शन आपके पास बचता है। तो फिलहाल आपको करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, बस कुछ सेकंड और रुकिए, आपको मैं, मैं वो ट्रिक दिखाने वाला हूँ यहाँ पे। मैं तेरा पासवर्ड क्या है? अब जैसे कि आप देख रहे हैं ये आप ये हमारा लॉकिंग इंटरफेस है। यहाँ पे आप जैसे ही ऊपर की तरफ स्वाइप अप करेंगे आपको यहाँ पे पिन पैटर्न पासवर्ड मांगा जाता है। जैसे मैंने आपको पहले बताया, आपको यहाँ कुछ भी नहीं करना है, आपको चले जाना है सबसे लास्ट वाले नीचे वाले ऑप्शन पे जहाँ लिखा हुआ मिल रहा है इमरजेंसी कॉल्स। ये लेफ्ट साइड में आपको लिखा हुआ दिखेगा, तो उसे आप क्लिक करेंगे। तो मैं इसे क्लिक करता हूँ। अब ये जो इमरजेंसी कॉल्स ओनली वाला जो पेज हमें दिख रहा है, इस पेज के थ्रू ही आपको अपने हैंडसेट को अनलॉक करना है। अब होता क्या है कि इमरजेंसी कॉल्स का इस्तेमाल लोग अक्सर अपने इमरजेंसी टाइम में करते हैं, जैसे पुलिस को फ़ोन करना, फायर ब्रिगेड, एम्बुलेंस या फिर या फिर किसी फैमिली मेम्बर। लेकिन आपका हैंडसेट जब खुद एक प्रॉब्लम में हो तो उसमें भी आपको यही इमरजेंसी कॉल्स ओनली वाला पेज यूज करना है ताकि आपका हैंडसेट अनलॉक हो जाए। लाइव में दिखाने वाला हूँ, उसे ध्यान से देखिएगा। अब मैं यहाँ पे एक कोड डालूंगा, वो कोड है star hash eight double nine hash. इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं आपके यहाँ पे जो सबसे लास्ट वाला हैज ऑप्शन है उसे भी क्लिक करूँगा। जैसे हम यहाँ पे हैज दबाते हैं आपका इंजीनियर मोड ऑन हो जाता है और इसी पे आपको हैंडसेट को अनलॉक करने का ट्रिक आपको मिलेगा, जिसके सहारे आप अपने हैंडसेट को अनलॉक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं इसके नाम से ही इंजीनियर मोड, इसका मतलब ही होता है अपने हैंडसेट में कुछ भी इंजीनियरिंग कर देना, या जैसे कि आप अपने कोई प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं और अपने हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को चेंज भी कर सकते हैं। तो फिलहाल आपको अभी सिर्फ मैं बताऊंगा अपने हैंडसेट को अनलॉक करने का तरीका। यदि आप इंजीनियरिंग मोड पे इंटरेस्ट रखते हैं तो कमेंट में बताइएगा, तो मैं आपके लिए एक अलग स्पेशली इंजीनियर मोड पे वीडियो बना दूंगा। फिलहाल अब इस वीडियो को स्विच करते हैं अनलॉकिंग की तरफ। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन खोजना है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट। जी हाँ, मैनुअल टेस्ट, ध्यान से सुनिएगा। बहुत सारे हैंडसेट में आपको मैनुअल टेस्ट शायद नहीं मिले, वहाँ आपको मिलेगा R P M B status. दोनों एक ही है, दोनों में कोई डिफरेंट नहीं है।
तो फिलहाल हम यहाँ पे मैनुअल टेस्ट की तरफ चलेंगे और इसे क्लिक करेंगे। तो चलिए इसे क्लिक कर देते हैं। जैसे इसे क्लिक करेंगे आपका एक नया पेज ओपन होगा और इस पेज पे भी आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको इसे कुछ भी नहीं करना है। सिर्फ इस तरह से राइट स्वाइप आपको करना है और सबसे लास्ट वाले पेज पे पहुंच जाना है, जो कि अदर का पेज है। जैसे कि आप देख रहे हैं हम अभी अदर वाले पेज पे पहुंच गए हैं। टोटल पांच ऑप्शन यहाँ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब इन पांचों ऑप्शनों में आपको जो नंबर वन और नंबर टू ऑप्शन है वो आपके किसी काम के नहीं है। अब जो आप यहाँ पे मैं थोड़ा जूम कर रहा हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ नंबर थ्री पे की स्टेटस, नंबर फोर पे मेन बोर्ड वर्सन और नंबर फाइव पे है रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर। आपको यहाँ जो सबसे मेन है वो है इसका मेन बोर्ड वर्सन, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है भी वन पॉइंट वन। अब आपको अपने लॉक हुए हैंडसेट में से चेक करना है क्या वहाँ भी इसका main board version V one point one है, तब तो आपका हैंडसेट अनलॉक हो जाएगा बड़े आराम से कुछ ही सेकेंडों में। यदि आपके हैंडसेट का मेन बोर्ड वर्सन अलग है, भी वन पॉइंट वन नहीं है, तो आपका हैंडसेट अनलॉक नहीं होगा। आपको करना ये होगा कि उसे अपडेट करके, उसे चेंज करके आपको लाना होगा भी वन पॉइंट वन में, तो आपका हैंडसेट अनलॉक हो सकता है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि हर एक Realme का अलग-अलग आपका मेन बोर्ड वर्सन होता है, तो सबके ट्रिक भी आपके अलग-अलग होते हैं, जिसके थ्रू आप अपने हैंडसेट को भी वन पॉइंट वन में उसके मेन बोर्ड वर्सन को चेंज कर सकते हैं। और यदि मैं सबके ट्रिक यहाँ बताने लगा तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी। तो उससे अच्छा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट में बताइए कि आपका मॉडल नंबर क्या है और आपका मेन बोर्ड वर्सन क्या है, तो हमारी टीम आपको 10 सेकेंड के अंदर एक रिप्लाई देगी और उसे अपने फ़ोन में अप्लाई करते के साथ आपका मेन बोर्ड वर्सन चेंज होके अपडेट होके भी वन पॉइंट वन में कन्वर्ट हो जाएगा। फिलहाल अभी ये मान के चलेंगे कि आपका main board version V one point one में आपने चेंज कर लिया है या ऑटोमेटिक आपका भी, भी वन पॉइंट वन ही है। तो आपको आगे करना क्या है, आपको आगे इसे टोटल तीन बार क्लिक करना है कंटिन्यूअसली। तो चलिए इसे क्लिक कर देते हैं, वन टू थ्री। अब इसे तीन बार क्लिक करने से आपके हैंडसेट का मास्टर अनलॉकिंग ट्रिक एक्टिवेट हो जाता है, ऑन हो जाता है। मैंने आपको, मैं आपको फिर से बता देता हूँ, इसे तीन बार क्लिक करने से आपके हैंडसेट का मास्टर अनलॉकिंग ट्रिक एक्टिवेट हो जाता है। तो, तो चलिए इसे अब चेक करते हैं कि हमारा क्या मास्टर अनलॉकिंग ट्रिक एक्टिवेट हुआ कि नहीं हुआ। तो सबसे जो सबसे लास्ट का ऑप्शन है उसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हमें पास लिखा हुआ मैसेज आ गया। इसका मतलब आपके हैंडसेट का, Realme के हैंडसेट का मास्टर अनलॉकिंग ट्रिक आपका एक्टिवेट हो चुका है। अब बारी आती है उसे क्रॉस चेक करने की कि क्या हमारा आ, मास्टर अनलॉकिंग मोड ऑन होने के बाद आपका हैंडसेट अनलॉक हुआ कि नहीं हुआ। लेकिन नहीं दोस्तों, अभी भी एक स्टेप बाकी है। वो स्टेप है की स्टेटस को क्लिक करना। तो चलिए इसे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ क्लिक करेंगे आपके हैंडसेट में लगा हुआ सारा lock, pin lock, pattern lock, pass lock आपका अनलॉक हो जाता है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं लाइव सारा की यहाँ पे पास हो चुका है, अनलॉक हो चुका है। सिर्फ एक की यहाँ पे जो बता रहा है एच डी सी पी की यहाँ पे नॉट सपोर्ट है। इसका मतलब आपके हैंडसेट में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मौजूद नहीं है, इसीलिए यहाँ पे ये नॉट सपोर्ट है। यदि होता तो ये यहाँ पे पास लिखा हुआ मैसेज आ जाता। तो चलिए कोई बात नहीं, इसका मतलब हमारा हैंडसेट अनलॉक हो चुका है। अब बारी आती है इसे क्रॉस चेक करेंगे कि हमारा हैंडसेट अनलॉक हुआ कि नहीं हुआ। तो चलेंगे इसके होम स्क्रीन पे, हमने बैक किया और चलेंगे होम स्क्रीन पे। और फ्रेंड्स जैसे कि आपने देखा हमारा हैंडसेट बड़े आराम से कुछ ही सेकंडों में अनलॉक हो चुका है। तो इसका मतलब हमारा ये जो मेथड है वो इस फ़ोन में अप्लाई कर रहा है, तो आपके भी हैंडसेट में अप्लाई करेगा और आपके हैंडसेट को अनलॉक करेगा। बात करते हैं इसकी डाटा की, तो हमारा जितना भी ऐप है वो ज़्यादा वो सारा मौजूद है। इसका मतलब हमारा कोई भी डाटा का लॉस नहीं हुआ है। हमारा हैंडसेट अनलॉक होने के साथ साथ हमारा डाटा भी सिक्योर है। तो आप भी इस ट्रिक का इस्तेमाल कीजिए, स्टेप टू स्टेप आपका हैंडसेट बड़े आराम से अनलॉक हो जाएगा। आगे भी हमारे इसी तरह के नए नए ट्रिक को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिएगा, पसंद नहीं आई है तो डिसलाइक जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तो इसी तरह से देखते रहिए रिव्यू Revealed.